5 सितंबर 2020 को केंद्र सरकार द्वारा जारी ईज ऑफ़ डूइंग बिजनेस की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश ने एक लंबी छलांग लगाते हुए देश के राज्यों में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। अगर पिछले साल की रिपोर्ट की बात करें तो उत्तर प्रदेश बारहवें पायदान पर था। राज्य सरकार के सुधारों के परिणाम के अनुसार प्रदेश ने इतनी लंबी छलांग लगाई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने यह उपलब्धि गुजरात, तेलंगाना, राजस्थान, महाराष्ट्र जैसे अग्रणी राज्यों को पीछे छोड़कर प्राप्त किया है। ईज ऑफ़ डूइंग बिजनेस एक तरह का इंडेक्स होता है। देश में इसे उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग यानी डीपीआईआईटी द्वारा तैयार किया जाता है। डीपीआईआईटी विश्व बैंक के सहयोग से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान के तहत इसमें कई सुधार संबंधी प्रक्रियाओं का सुझाव भी देता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने औपचारिक बयान जारी कर यह बताया कि उसने डीपीआईआईटी के द्वारा दिए गए कुल एक सौ सतासी सुधारों में से एक सौ छियासी सुधारों को लागू किया, जिसके परिणाम स्वरूप यह मजबूत रैंकिंग आई है। प्रदेश सरकार के अनुसार ये सुधार विभिन्न क्षेत्रों में किए गए हैं, जैसे labour regulation, online single window, सूचनाओं तक पहुंच, पारदर्शिता, लैंड एडमिनिस्ट्रेशन, कंस्ट्रक्शन परमिट इत्यादि। यूपी के 20 से ज़्यादा विभागों ने ऐसे सुधारों को लागू किया है। हम आपको यही बताते चलें कि प्रदेश सरकार ने अपने सभी 75 जिलों में पहले ही जिलेवार डूइंग बिजनेस रैंकिंग शुरू कर दी है। इसकी शुरुआत मई 2020 से ही की गई है। प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किए गए निवेश मित्र और सिंगल विंडो पोर्टल दो ऐसे प्रोग्राम हैं जिनका इस उपलब्धि को हासिल करने में बड़ा योगदान रहा है। इस इंडेक्स के जरिए केंद्र सरकार चाहती है कि राज्य घरेलू के साथ-साथ विदेशी निवेश को भी आकर्षित करें। अब अगर बात अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जारी करने की जिम्मेदारी विश्व बैंक की है। विश्व बैंक हर वर्ष ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सूचकांक रिपोर्ट जारी करता है। इसके माध्यम से विश्व बैंक किसी देश में कारोबार करना कितना आसान है, इस स्थिति को बताता है। कारोबार के नियमों के अनुसार 10 मानकों पर यह तय किया जाता है कि किसी देश में व्यापार करना या व्यापार का माहौल कितना सकारात्मक है और ये मानक हैं किसी कारोबार की शुरू करना, कंस्ट्रक्शन परमिट, क्रेडिट मिलना, छोटे निवेशकों की सुरक्षा, टैक्स देना, विदेशों में ट्रेंड, कंस्ट्रक्शन लागू करना, कंस्ट्रक्शन से परमिट, बिजली प्राप्त करना, संपत्ति का पंजीकरण करना, अल्पसंख्यक निवेशकों की रक्षा करना और दिवालिया शोधन प्रक्रिया को आधार बनाया जाना। विश्व बैंक की ईज ऑफ़ डूइंग बिजनेस 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत को कुल 190 देशों में तिरसठवां स्थान मिला है। भारत ने पिछले रिपोर्ट की तुलना में 14 स्थानों की छलांग लगाई है। ईज ऑफ़ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में पिछले साल की तरह इस साल भी न्यूजीलैंड टॉप पर है। इसके बाद क्रमशः सिंगापुर, हांगकांग और डेनमार्क का नंबर आता है। उल्लेखनीय है कि नरेंद्र मोदी सरकार 2014 में जब सत्ता में आई थी, उस समय ईज ऑफ़ डूइंग बिजनेस में भारत का स्थान 142वां था। वहीं 2017 में सौवें स्थान पर आई और जबकि 2018 में इस लिस्ट में भारत सतहत्तरवें स्थान पर था और 2020 में यह तिरसठवें स्थान पे आ चुका है। भारत सरकार की अगर बात करें तो भारत सरकार का यह लक्ष्य है ease of doing business report के मामले में भारत को टॉप 50 में लेकर आना है। आइए अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन की। आज का सवाल है।